सो now students, हमने अभी कैटेगरीज को ऐड करके देखा है, एडिट करके देखा है, सब कैटेगरीज को ऐड करके देखा है, सब कैटेगरीज को हमने डिलीट करके देखा है, और हमने ये देखा है कि जब हम सब कैटेगरीज या कैटेगरीज को ऐड करते हैं तो वो मेन वेबसाइट के ऊपर, अ, जो कस्टमर, अ, वेबसाइट है वो कैसे एक्सेस होती है, यानी वो कैसे व्यू होती है। तो that was the step number one of adding the product. हमने अब कैटेगरीज ऐड कर ली। अब हम ये करते हैं कि हम, हम कुछ प्रोडक्ट्स यूजिंग, uh, सम इमेजेस, हम कोई एक प्रोडक्ट है वो अब हम बैक एंड से यानी एडमिन पैनल से ऐड करते हैं शॉप के अंदर, and then we will see कि वो फ्रंट एंड पे कैसे नज़र आती है। अब ये मैंने कैटेगरीज पे क्लिक किया, ये सारी मेरे पास कैटेगरीज आ गई। अब मैं अगर फॉर एग्जांपल नया प्रोडक्ट ऐड करना चाहता हूँ, लेट सपोज इलेक्ट्रॉनिक्स में मोबाइल फ़ोन ऐड करना चाहता हूँ, तो अब मैं प्रोडक्ट्स में गया, प्रोडक्ट में मेरे पास कुछ यहाँ पे प्रोडक्ट्स पड़े हुए हैं। मैं एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट की कैटेगरी भी चेंज कर सकता हूँ यहाँ पे क्लिक करके, लेकिन लेट सपोज मैं एक नया प्रोडक्ट ऐड करता हूँ, तो जैसे ही मैं न्यू प्रोडक्ट पे क्लिक करूँगा तो I will have this add new product panel. अब मैं प्रोडक्ट का नाम लिखता हूँ, लेट सपोज मैं करता हूँ जी कि मैंने सैमसंग, मैंने प्रोडक्ट का नाम है, उसके अगर मैं कुछ इमेजेस ऐड करना चाहता हूँ, लेट सपोज, अ, एक ये इमेज है, अ, कोई भी आप रैंडम इमेज आप ऐड कर दें, अ, उसके बाद लेट सपोज ये इमेज है। उसके बाद आप क्वांटिटीज़ बताएंगे, ये बहुत ज़रूरी है जो आपके पास अवेलेबल है। क्वांटिटीज़ लेट सपोज मेरे पास हैं थर्टी, और आप ये लिमिट लगाएंगे कि जी जो कस्टमर है वो कम से कम कितनी क्वांटिटी में आपसे ख़रीदेगा। मैं लेट सपोज वन लगता हूँ। उसके बाद ये फील्ड बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग बोलते हैं री ऑर्डर लेवल। अब इसका मैसेज पढ़ें, send me email when the quantity is below और equal to this level. Let suppose मैं यहाँ पे लिखता हूँ ट्वेंटी सिक्स, तो इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे मेरी चीज़ परचेज होती जा रही है, यानी क्लाइंट ख़रीदता जा रहा है, तो ये क्वांटिटी कम होना शुरू हो जाएगी। जैसे ही मेरे पास क्वांटिटी ट्वेंटी सिक्स पे आएगी तो मुझे एक ईमेल अलर्ट आ जाएगा कि जी आपका जो स्टॉक है वो ख़त्म हो रहा है, आपको या स्टॉक में कोई नई चीज़ ऐड करनी है या you need to do something. ये सॉर्ट ऑफ एक अलर्ट आ जाएगा, ये बड़ा क्रिटिकल होता है। अ, उसके बाद मुझे ये बताना है कि जब चीज़ आउट ऑफ स्टॉक है तो मुझे क्या करना है। मैं सिंपल लिखता हूँ कि जी डिनाई ऑर्डर। अगर अलाउ ऑर्डर करेंगे तो इसका मतलब ये है कि आपके पास लेट सपोज क्वांटिटी है थर्टी आपके पास ऑर्डर आ गया 40 का, तो उस केस में क्या करना है, मैं अगर अलाउ कर दूंगा तो आप यूज़र को एक डेट बताएंगे, लेकिन उसमें आपको फिर ये देखना पड़ेगा कि आपको जो एडिशनल 10 मोबाइल फ़ोन है वो कहीं से अरेंज करने पड़ेंगे। तो मैं सिंपली यहाँ पे करता हूँ डिनाई ऑर्डर। उसके बाद शिपिंग, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि ये at time it will create some fuss, कुछ ये मसला क्रिएट करेगी। लेट सपोज अभी डिलीवरी टाइम डिफ़ॉल्ट है, delivery time of in product यानी इन स्टॉक प्रोडक्ट्स मैं for example 3 to 4 days करता हूँ और आउट ऑफ स्टॉक डेज में मैं करता हूँ let suppose 5 to 7 days. और जो एडिशनल चार्ज करना है मैं अभी इसको कुछ नहीं करता, चार्जिंग फीस मैं नहीं रखता फॉर एग्जांपल, अभी फ्री करता हूँ। और जो ये अवेलेबल कैरियर्स हैं इनको मैं अभी जानबूझ के, I am saying intentionally, मैं कुछ नहीं कर रहा इंटेंशनली। फिर मैं गया प्राइसिंग पे, मैं इंटेंशनली शिपिंग को भी नहीं छेड़ा, उसकी एक रीज़न है, I will tell you later on. Pricing में गया मैं, लेट सपोज कहा कि जी इसकी प्राइस है लेट सपोज 60,000 और ऊपर उसका टैक्स लग गया 16%। लेट सपोज मैं टैक्स को करता हूँ नो टैक्स, तो ये अमाउंट 60,000 ही रही। उसके बाद जो यहाँ प्राइस है वो भी 60,000 ही। उसके बाद जो प्रायोरिटी मैनेजमेंट है शॉप की, आप उसकी करेंसी बता सकते हैं, कंट्री बता सकते हैं एंड ग्रुप बता सकते हैं। उसके बाद seo से रिलेटेड चीज़, जैसा मैंने पहले बताया कि seo के लिए अमूमन आपको ये आपको उस वक्त ज़रूरत पड़ती है जब आप गूगल सर्च इंजन के ऊपर आप अपनी वेबसाइट को सबमिट कराते हैं, तो जो कस्टमर आपके प्रोडक्ट को सर्च कर रहा है उसकी सर्च ईज करने के लिए होती है। ऑप्शन में गए हम लोग, इसको आप करें कि where do you want to your product to appear, मैंने एवरीवेयर कर दिया। तो ये मेरी बेसिक सेटिंग थी। अब मैं वापस आया, अब आप यहाँ देखें क्वांटिटी 30 आ रही है। What I would be more interested in कि इसकी कैटेगरी क्या है। अभी कैटेगरी होम आ रही है, मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ, मैं क्लिक कर देता हूँ इलेक्ट्रॉनिक्स पे। उसके बाद मैं सिंपल सेव के बटन पे क्लिक करता हूँ, तो यहाँ मैसेज अगर आ जाता है सेटिंग अपडेटेड, तो दिस शोज कि मेरा जो प्रोडक्ट है वो ऐड हो गया है इस पर्टिकुलर कैटेगरी में। अब मेन कैटेगरी में जो इसकी कैटेगरी है वो होम भी है और इलेक्ट्रॉनिक्स भी है। मैं इसको एक्सपेंड भी कर सकता हूँ और मैं इलेक्ट्रॉनिक्स पे यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ मैं सेव करूँगा and then we will try to load it कि फ्रंट एंड पे लेट सपोज ये हमारे पास ये हमारी वेबसाइट है, ये शॉप है हमारी, इस पर मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक किया। So now you can see कि ये हमारे पास एक प्रोडक्ट आ गया जो हमने ऐड किया था। और अगर मैं यहाँ से कुछ और प्रोडक्ट भी ऐड करना चाहता हूँ, लेट सपोज़ यहाँ से, तो it will show up here. ये सैमसंग का प्रोडक्ट मेरे पास यहाँ पे मुझे नज़र आ गया। अगर मैं लेट सपोज़ इसको इलेक्ट्रॉनिक्स की कैटेगरी है इसकी और नाम इसका सैमसंग है और ये एक्टिव हुआ हुआ है। अमूमन ये होता है एट टाइम कि जब आप ऐड करते हैं प्रोडक्ट को तो यहाँ पे एक्टिव और इनएक्टिव को आपको डिफ़ॉल्ट में इसको अनेबल करना पड़ता है, यानी डिफ़ॉल्ट में ये एक्टिव नहीं होता। यहाँ पे लेट सपोज़ मैं अगर इसी प्रोडक्ट की आ, दो कैटेगरीज असाइन कर दूँ और अभी दो ही हुई हुई हैं, होम भी है और लेट सपोज़ इसकी इलेक्ट्रॉनिक्स भी है। मैं लेट सपोज़ अब सिर्फ मैंने यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स कर दिया है, मीन कि अब मुझे ये होम में नज़र नहीं आ रहा, यानी होम में जो मोबाइल फ़ोन है, ये पर्टिकुलर मोबाइल फ़ोन है, वो नज़र नहीं आ रहा। It can either be here, यानी या मेन कैटेगरी में नज़र आएगा। अगर लेट सपोज मैं मेन कैटेगरी यानी होम पे, ये, ये बेसिकली रेडियो बटन है, तो ये एक वक्त में एक ही जगह हो सकता है। लेट सपोज मैं इसको अब ये होम में मैंने इसको मार्क कर दिया, अब ये इलेक्ट्रॉनिक्स में नज़र नहीं आना चाहिए। लेट सपोज अब हम देखते हैं, अब मैं होम में जाता हूँ, होम में मैं गया, अब ये मेरे पास जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, अब ये मेरा होम पेज है, ये सारी होम कैटेगरीज हैं। अब मैं जितने मेरे प्रोडक्ट्स हैं वो मुझे अब होम पेज पे नज़र आने चाहिए। ये पहला पेज है और ये मेरा दूसरा पेज है। लुक here, ये मेरा पास सैमसंग है जो मैंने ऐड किया था अभी, और ये इससे पहले कोई मैंने आईफोन ऐड किया हुआ था। ये दो प्रोडक्ट मुझे अब यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। लेट सपोज मैं इलेक्ट्रॉनिक्स में ही जाता हूँ तो यहाँ पे मुझे अब सिर्फ एक प्रोडक्ट नज़र आ रहा है, सैमसंग, दो नज़र नहीं आ रहे। हालांकि जो मेन है उसमें दो हैं, आईफोन भी है, लेकिन क्योंकि मैंने आईफोन को सिर्फ होम में मार्क किया हुआ है तो वो इलेक्ट्रॉनिक्स में नज़र नहीं आ रहा। So this is how you can add different categories and products.